अवा हामी हेरू तिस्रो चरणमा छों रैयस चरणमा परवचन को कारिक्रम छों आजाको परवचन को बिशाय हो चार उपलब्दी हरू रैयो बिशाय स्वामी व्यदादरी महर्शी ले लेखनू भयको दानीकी मा आधारित छा रेशले परस्तूत गर्दिन होनों को लागी मा डाक्टर रोजन गिमेरी जीवलाई अंदरोर्द गर्दा शुन डार्शे पिली इश्वरिय सक्ति लाई नमन व्यदादरी महर्शी लाई नमन याँ उपस्तित सवयलाई मिरहार्दिक नमस्कार अथा स्वागत आजको साप्तारीक सत्सांगमा आज नोवेंबर तेईश को लागी जन भीषे हरू छा वीषे छा तिसको लागी शिर्षक दीएको छा दा फोर अकम्प्लिश्मेंट्स चार उपलवदी हरू वनेरा इसको सब्दान वादूंच शब्दको अनुआदूंच यो भीषे आज जी नहाँ चर्चा हूंदाई चार पोहिलो पटक चर्चा देखी राहे को सुनी राहे को फैमिलियर जफत लागी तरह वीषे जुन रूप मां आएको छा त्यों आज पोहिलो पटक आएको छा रहे एसमा हामिले एतिके जानकारी को लागी पोहिलापनी पड़े का भए सुने को भए धेरे किसीमले एसलाई ब्याख्या गरे को रहे धेरे विस्तार मा बिभिन्न तरीकाले गरे को पाएं ज़ा स्वामी जी को इस सब्ड़ लाक लियं टीया होalen आमीं भूज न सकाऊंगा। ठाली प्रारंबमा आमीं क्ये भूज होने। आमीं इसंग यो चार वन्नी सब्दा जुनचा। यो धेरेठ हम आउँचा। चार वटा, चार वडा आश्रम, चार वडा याँ उपलब्दी वनियाँचा। चार वडा यो मन को पनी कुरा गरेने बुद्धी, आंकार, मन, चित्त, चार। आश्रम, चार। जुन वने का चुमा आए मिले। ब्रह्मचरिय, ग्रियास्त, वानप्रस्त, सन्यास। येस्ता चार वडा धेरेठ हम आउँदा चान। और कहीं-कहीं यो चीजलाई आज जे कुरा होदाईचा। यो सपरी संग कते न कते जोडी राहेको जस्ता आमिले। पाउदा चान। यो बिशयलाई अब स्वामी जी कहीं सब्दमा आमियार। तर याँ जुन उपलब्दी वनियेको चा। तियो उपलब्दी किये हो रहा येसको अर्थ हक्की हो आध्यात्मिक आमरो उन्नतिमा अथ्वा प्राप्तिमा। तेसलाई बुझने कोशिश करूं आजको विशेड। स्वामी जी शुरुकर्दे होनाँचा। हमी सपय को उद्देश्य कसरी बाचनु सांतवर, आनन्द पुर्वर, पूर्ण संतुष्टी प्राप्त गरर बाचनु। वाले मनवलक्क लाएको पांचवडा पल जुन प्राप्त हुँँचा। रिजल्ट्स वनर बन्न वाएको चा। तेसमा माले यह शांती, खुषी, संतुष्टी, आनी हार्मोनी जुन सामंजश्यता। आनी जुन विश्टम वान्चवडा जुन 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 वन्न वाएको चा। जुन यह प्रणाली जुन शुरू आतवा। तेही जुन फल प्राप्त करना को लागी शांती, आनन्द, अथ्वा अत्यदिक खुषी का साथ यह संसार बाचना लागी। पूर्ण संतुष्टी का साथ यह जीवन बाचना को लागी। चार वडा उपलब्दी हरू। अथ्वा उपलब्दी यह सब्द प्रयक गरियेकोचे accomplishments, यह सब्द तमिल वडा उल्था गरियेको यह वला अंग्रेजी माँ। तो यह सब्दला हामी तेसे गरिया उपलब्दी वनेरा जवर्जस्ती अनुवाद गर्ण पनी जरुरी छाइन। यह पूर्वसर्त को रूपमा आयेकोचे यह जशरी यह लेखियेकोचे तेस बड़ा हामी के बुच्छा मने उपलब्दी तती आफेमाओ। तरह पुर्वसर्त को रूपमा केके जन्चारवडा वने सदाचार, सम्रिद्धी, सुखबोग अथुआ कामरा पूर्ती को भोग जुनुँँँचानी कामरा पूर्ती का अवस्तमाओ। तेल्ला यह प्लेजर वनियेकोचे शुखबोग राध्यात्मिक जागरुपता चार रवडा उपलब्दी हरू नवे कन यो पूर्ण उपलब्दी भनु अथवा य führen संतूष्ट सान्त आनन्द पूर्ण जीवन नहुने रहे जाओ तिवर यो उपलब्दी आपहिमा यो सब्द सुन्द आखिरत आपहिमा उपलब्दी सदाचार पूर्ण जीवन पाँचन शक्न वने को दिए आपहिमा उपलब्दी सम्रिद्धी अरेकम जीवं कमानिस को जीवन मा आफेमा उपलब दियो सुखवोग गरन पाउनो इसको आनन्द उठाउन पाउनो आफेमा उपलब दियो आध्यात्मिक जागरुखता होना आफेमा उपलब दियो तियो अर्थमाउपलवदी बनिंच, तोरा तियो पनी क्या का लागी, भनेर भनी सके पची यो पूर्वसर्थक रूपमा पनी आगी, अथ्वा ब्यक्तिले कम से कम येतीत गर्न परे न भाईकन, योडा राम्रो सांत आनन्द पूर्ण, संतुष्ट जीवन बाचनलाई गार पर्दा छा, तियो भायनावने गार पर्दा छा, अब यहां स्वामीजी बनाच, जुन जागरुकता छा, अब यो माथी को अध्यात्मिक जागरुकता, और यो अधिले स्वामा, यो फेरी आयको जागरुकता मात्रे सब्दा छा, यो थोरे फरक्चा, थोरे फरक्किना छा यो जुन सब्द हरु तेश्पची आउदसन तेशलाई हमी विचार करूं हमी सुखपुर्ण, आनंदपुर्ण, सौहाद्रपुर्ण समाजमा अरु संगपनी सौहाद्रता का साथ पाँचनको लागी सद्वाब का साथ पाँचनको लागी समरिद्धी पनी यह उटाओ, सुखभोग पनी हो, समरिद्धी जती महिलाई मातरै समाज सौहाद्रपुर्ण कहा होंच यहड़ा माथी होंच, यहड़ा तला होंच, यहड़ा मदले चूर्ण होंच आरकोलाई, आरकोद सोशीत होंच वने पसी जागरुकता केको वने, महिले कत यही चारवडा मद दे पनी मह कसरीक प्राप्त गरी राहे कुछू यह दूइटा, जन समरिद्धी प्रस्चुखभोग को लागी जे काम नाम गर्दशू तेसमा महिले कसरी गर्ण पर्दशा वनेर जागरुक भाएं वने बल्ल महिले तेसमा मेजरेन मेथड, मात्रार विधी यह दी चाहिं भाय वने सबै समाज मां मह सवहाद्र पूर्ण विवार गर्ण सक्षूर समाज को उन्नती पनी गर्चू क्या गर्दय नगर्णी उन्नती नगर्णी भाय ता हामी मानव आज यह सोचनी अवस्थाम पनी आओ दैना थे कोस्तो उन्नु परचा वनेर हामी ले यवडा मेहनत करेरा कर्म गर्णु परदचा तर त्यो गर्दा खेरी समाज पूरै सम्रिद्धी तीर लागो सम्रिद्धी वने केने सम्रिद्धी समाज संपूर्ण रूप मा मात्र यह ने की सारा तिसकू लागी ता मेजरेन मेधर्णु मेले गर्दा कसेला दुखर नहोँ अथा सबै सामुहीक रूप मा कसरी अगाड़ी बढ़ना सकाँ तिसकू जागरुकता का साथ हामिले मात्रार अब्विदी वने नियम को उपएगो गरेरा हामिले बाच नक्खचू वने बल्ल हमरु जीवन बचाई जुन्छ यो संचार्वजन जीवन यापँच त्यो आनंद पूर्ण वन्च त्यो सभाद्र पूर्ण वन्च सदभाव का सात्मद च्छ रत्यो गर्नको लागी तेही गर्नको लागी तो पहला सदाचार शिक्नू पर यो चारड़ा जुन चारड़ उपलवदी बने र माति मनिये गँचा चारड़ामा कुन भय हमे जा आच सजीलह उन्छ तो पहला सदाचार पूर्ण सदाचार वने को क्यों फेरी? नैतिकता, कर्तभ्य, करुणा, सदाचार वने को क्यों वने? मैं ले कसरी प्रस्तु उत्मनों बज़ा, कसे लाई दुखा दी नहों दैना? सभय को भलो गर्न परदा छाओ? मने जसले इंवा समले दियो तो पक्करी क ने केई गर्न परदा छाओ? जल्ली गरे को छाई? तो Sलाईपन निश्वार्त प्रेम, को श्येवा सदाचार वने को मुझे जवसमा त्यो सदाचार मान छे मा भित्र बड़ा आउधैन त्यो भावना अथ्वा सीखे को छैन सीकाईये को छैन समाजमा संचकार कर रूप मा उसलाई दीये को छैना वने यो अचानक एक दिन चाएं यो मात्रार बिदी अनि अरुसंग सवाद्र पुर्ण व्यवाहर गर प्रेम का साथ व्यवाहर गर वनार उसले कहां बड़ा जान्द चा जान्द ही ना यो सधााचार वने जुन सम्रिध्धी एक एक बढ़ नाख ऊन्द चा उन्न आति तीर त्यो अत्यांत सम्रिध्धी ले शक्ति दिनधाच कामनाले इच्छापुर्दिको कामनाले पनी माँन चेलाई त्यो पूरा हो दे गया बची शक्ति अको स्वक्ती वनेगी, अही बाड़ी, अही बाड़ी, अही बाड़ी उन्हाई है। मतलते सको टेंदेंशी होंचा अजय पली जति वयपनी पूखदई नुए, जति वयपनी पूखदई न ती धर्मा चार जुन छा अथवा सदाचार छा ती उसदाचार नोभॉयको उन्यती सदै विखंडनमा पूखदचे अथवा कहीं कई रते वो दंदमा फस्दचा न ते स को फेरी आवनती शुरूँदाचा जे सदाचार लेने आमरो उन्नती सम्रिद्धी को रक्ष्या गर्दाचा आमिलाई शुख भोगता ठीक जा आमरो शुख सुविदाच जेचा तियो गर्न पाउन परचा पर अत्यधिक तेसको चाना हुदाई गये वने तेसले पनी फेरी द आपने यो क्लेष समाज मा और आपने दुखी बनाऊदाचा जेचा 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 जे दर्माचारन अथवा सेस्थ धर्माचारन मने को सदाचार युक्त जीवन अथवा त्यों तरीकाले हमी बाचन पादो सदाचार चाहिए देवरा स्वामी जी वंजा भर्चुएस लाइफ, सदाचार युक्त जीवन पहिलो, तेश्पची जब सम्रिद्धी, along with सम्रिद्धी, यो तेश्पची सम्रिद्धी संसनाई, सुखभोग संसनाई, सुखः, यो सांसारिक सुखः, यो हैपिनेस या सब्दा आयको छा, यो स जब सदाचार वहिलो, तेश्पची सम्रिद्धी रा सुखः, अथा सुविदा आयको छा, वने बल्ल तेश्टो सुखः, सुविदा ले हामिलाई, अध्यात्मती रपनी दखेल दचा, किना अब तो यो तो पूर्ण वै, मलाई तो पूगयो, अब समाज या समा पूई सक अब म क्ये हूं वनेर प्रस्ण गरनेर खोजने वल्ल बाता और अण पूगदाचा, किना मलाई चाहिने जती, तो मोईले प्राप्त गरी सके, अब मोईले दी न सक्षू, अश्वा मोई अरको खोजी गरना सक्षू, म क्ये हूं, कतावडाई, अथा आध्यात्मिक रूप मा यो की हो वनेर बुजने कोशीस गर्दाचा, त्यो बुजने कोशीस मा लागदा लागदाई, एक दिन वो पूर्ण संतुष्टी प्राप्त गर्दाचा, पूर्ण संतुष्टी वनेको के हूं, त्यो ज्यान, अध्यात्मिक ज्यान, त्यो प्रादुर्वाब हुंदाचा, उसको खोज लेती हां समप्रियाम से तेवर यो जुन चारोडा जुन क्रम मा छन कही क्रम नहीं सही क्रम हो शुरुवात्मा सदाचार नहीं तेश्पची आर्थिक उन्नती नहीं आर्थिक उन्नती हुने वितिके मांचे भीविन न सुख वोक कामना गरन थाल दाचा अनि भाविका योकिनोने प्रकृति प्रदत्त तरह तेश्मा लगाम लगावने काम कसको भाई धर्मक आचरन आतवा सदाचार युक्तजीवन जुन उल्थे संस्कार सीखेगोच सदाचार को नहीं तिकता करत तब्यकर तेश्ले उसले मात्रार भीदी शिकांदा चरा त्यो युगक सुविधा, जब युग तिकता सहित उसले प्राप्त हु नहीं जुटक हो था तेटी बेला बल्ला उसले आध्यात्मक्ता का बदी चार गलतो च पूर्ना सदुष्टी का मार्गमाला थाच्च परम्लक्षय का मार्माला, कि स्वामिजी यहां जेए व भंध सको ज्यान गारुन परच १ संपर, चाट ine , योग गारुन परच, हुत्व सम्झामु था हैं। तरा क्ये जयने पने चवर्दाचाह। क्वित्स also shows which inhabitor, भर्टी से भर्टी दसे भर्ट चाह। नईतिक संप्रों, भूल्यमाद्ने नन्या था भर्टे चाह। त्योन भायन वने यो सम्रिद्धी कस्तोंच अत्यन्त अराजक पनी होंदाच एकदम नमिलेको एक्सेंट्रिक सक्ती जुन सक्ती को संचिती बढ़दाच तेले मद मान प्रतिष्ठार जुन मद पूर्ण ब्यवारलाई अजय बढ़त्तरी गरदाच र तेशपची दियो अहं सबसे शक्ती संचेगुआ। सक्ती को पहलो कड़ी नाइए केओ माराप मेरो त्यों भने काईत संवरिद्धी पहलो आमी केवां चाही मा योहू हो वने रा केई कर्म करे रा मर्क कर्म करने सकने अनि मेरो ये ती सुख सुविदा चा संपत्ती चा फलानों चीज अश्य वने संपति कती हो पहले है पहले संपति कती होलोगा होली लेगा जपन चोर्टी NA किये फत किन चमल धल है तो शप गालोख कदी पहलेगीभ अथ्पाशिफ ओन चेश को ऊपस तो समत recipient रति वो स्ामुहिक वयोग है, स्ामुहिक उन्नाती मनच्वामी व्यक्तीगत वयोग वयोग वे लिद्दक। तर रति व्यक्तीगत अतीरेक वयोगः व। तेशलें यही मद्ह, अहंकार, आनिहरें यह जुन्डेहान वूती जुन्च हो यसलाई बड़ाउंदे गया वने, देहाविमान बड़दाच, दन्द हुनदाच, सुखसुविदा बड़े वने, सोशन हुनदाच, एका तीर एक जाना बड़दाच, योडा समाज बड़दाच, और कुको सोशन वही राहे गवनच, तेवरे पहिलो बनेगो, प्राथमिक ब सप्पई ले आमिलाई आध्यात्मी कुन्यती कराऊंदाच, तो यो सप्पई को समगरतालाई आमिके बन्दाच, ओहो, सो हाद्र पूर्ण जीवन, सामंजश्य पूर्ण जीवन, आनंद पूर्ण जीवन भगाई, यसलाई भनेंच, योडा समाज, राम्र वयबशी कष्ट उन्च, वयल गवन्ड यवडा समाज भनेको यसते कल्पना गरींच, जुन हामरा पईलेकारीसी मुनियरले लेखेर गएका चन, यसतो वय भनेको यवडा पूर्ण समाज, संतुष्ट समाज, आनंद को समाज होगाच, यहां अरको सब्द यहां अन्तीम मा आएकोच, अरेक यह चारणा मद्दे अरेक लाई यह इन्जोइड वन्नी सब्द आखोच, तेलाई भनेको भोग गरनू वन्नी आर्थमा बन्दा पनी तेसलाई पालन गरीनू पर्द छा, केई चीज कर्म गर्दा खेरी जुन गराई होंच, तेसलाई बांचनू होंच, तेवो क्रिया गर् अवस्ताच, तेसलाई यहां इन्जोइड वन्नी सब्द दीएको छ, जस्तो मा खाना खाई राहेको छू वने, खाना खाई राखदा खेरीको छू अनुभव छा, स्वाधिस्ट, जिवमा तरंग, सान्ती, आहा, वनेको छू पत्योचाई गर्नू पर्दा छा वनेको, शप समराइज गरूला, आम्रो समाज राखदा धर्म वने प्याख्यागरी होंगा, ते नैतिक मुल्य मान्यता, स्वाज मा घ्र समाज का संपून वरी चंपूलां आती गरोस् शान्सारिक रूपमा रव्यक्तिगतिक रूपमा हरेक लाई त्योफ परमार्थको अनुभव गर् हे कि ऊक्त 흥ास मांजिगता के हम लोका पामें गालागी को जाती के सफासी पार्म है उत्वड़ता काना पार्म हेल सफासी हो नहुसी है आवाविश्यमा जुद्यकती लेते हो बच्चा जो बूरकिन दाई चा उसले योड़ा समुन्नत समाज साथ चे को समुन्नत संतुष्ट आनन्दपूर्ण बाचन सकने योड़ा समाज निर्माणबाचे उले भूमिका खेलना साथ चे यह स्वामीजी वन्दपूर्ण जवा मान चेले नितिक आचरण गारदा चा तेसको अर्थ यो होई ना कि अत्यंत रुड़िवादी यस्मा एकदम समाथीर होई ना मला इता शुख संपति चाहिन ना यो संचान अरुचीज केई चाहिन ना मत बन गया पनी होंचा मला शुख सब्सकार ना यो बाटमा आउन वायना स्वामी ले भड़ा गजब संचा यह अहलेको समय शापेच्छा रस मैलाइ यह हमीले सीक्येको ज्यान कसरी कारेनों यह मल्यावनी मने रसीक आऊन वायन जब किईको पनी अति गळशाम वने और को यह समाज को तर्वांगेण विकास रोकिं छे जमाज को पूर्ण विकास उनको लाग यो चार होड चाइंच सुखसुबीधा पनी चाइंच शम्पति अईश्वर्य पनी चाइंच तिहां संस्कार नैतिक शंस्कार पनी चाइंच आध्यात्मिक्ता पनी चाइंच यो एसरी पालना होनु पर्यों कि अरको चीज मा थी येसले बाधा न बनौँज। तेवर योडा मानची अत्यांत प्योडा समय मा आयको थियो चला न अत्यांत धनीच। एक दम रामर रामर लुगा लगाँच अन्य यो धार्ब आध्यात्मिक कसरी होना सक्ष। तेव प्रशन आवँधिए। तक तेशको कुनेई एक अरकास न द्वांद चाईना। ये सरी योडा मानची ले नैतिक आचरण गरनौपरेगों कि उसलाई यो उन्नतिको मारगमा सम्रिद्धिको लागी चाईने जो विकास को लागी चाईने, संसारिक विकास को लागी चाईने, कुनेई पनी कार्यों ले गर्द चा, तेशमा यो चीज बाधा बन्न भायना। अधियो रूडी वादी वना राजुन आमिले भन्चाउने कती पैचीज, येल्ले हामिलाई रोकी राए खोट्टामा जेली राहेगो चा, तेश्तो वरीनौपरेगों अधियो पैला पैला एस्तो खालको यो ब्यक्ती अरलाई घरवडबायरे जाना हुदाई ना, अतियो कुनेई वेला कीना आयो थाचाई ना, येजी तेश्तामानने ता अरली कताई रोकी राहेगा चान वने, तीनेरू हटनू परियो, वनिमची एस्तो खालको नईतिकता आ बीर्शुम, जसरी भायपनी मा इलियो गारनू परचा, जसरी भायपनी मा अरकोलाई मारनू परचा, अरकोलाई खोशनू परचा, अरुलाई के दिन दुखा दिनू परचा, वही न, सबेलाई समेटेर लेर जाना सकनी, तीस्तो उन्नती पो उन्नती, तेवर अरकोलाई मार पाइने, सुविदा, सुख भोग, कामना, कामना यसमा हरेक किशिम को कामन, तिवो सपपई कामना यसरी पुरा उनुपर्दा चागी, तिवो नैतिकता को जुन सीमा चा, तिवो पनी नाव तोडियोस, तेसले सुख सुविदाले मेरो अईश्वरिय अथा सब विकास को जुन लक्षे चा, बाउतिक विकास को, तेसले पनी अईले को टेंपोररी सुख भोग ले, मेरो दस वर्श पशे को उन्नती लाइपनी नभिगाराऊश, और अध्यात्मिकता लाइपनी नभिगाराऊश, स्वामजी ले यो प्रश्टरूप माया वन्नवय गोचा, यो चारोडा उपलब्धी हुन, तरह योडा उपलब्धी ले प्राप्त करने चक्करम, और कुकुने उपलब्धी ले नजर अंदाज गरना भायना, तेसले मारना पायना, तेस मातियस्त चेप करना पायना, अनि मात्रे हामी पूर्ण संतूष्ट, आनंद पूर्ण, शांत जीवन बासन यहां स्वामी जी या फूर्ण उदाखेरी आहमेलर लागता चेकि बीशे आंतर भगय जस्तथ, भीचे मा की आये, तरह यो अंतिम मा यो शब जोडिन जे, हामी शुरुगरूं चार उपलब्धी अरु, यहां स्वामी जी भन्दे उनुंच, यहला इस सरसर्छती जशरी ब गुमी रहएको छा आपे माँ पनी शूर्यको वरि प परि पनी गुमी रहएको छी यवडा Solar System tu अरुग्रवपनी चान सब्सक्क्रूई घुमी रहेगा तेश मा कहीं हामी छाओं तेश देखीने ब्रह्माणड पनी तेश अपार अथा जुन हामी निराकार ब्रह्म वन्च तेश वीत्र छे तेश लाई इस्पेस वनेर सब्द प्रयोग गरिये गुछ पनी तो ब्रह्म बने के अम या शब्द सैयुन च्या आकास बननी व कर द pee ढौत आकास अवस्य आकास वह थिल्या हुए और उत्यों स्फ़ीडिश ब्रह्म्मां दॆ आधार हो अधिष्ठान वनेर जुन सब्द प्रय गुंच संस्क्रिट त्यों आधार त्यों यू ब्रह्मान्ड मा जिये चा त्यों सपई लाई सपई मा तेई वरिये गोच र सपई चीज तेई भीत्र चां किन बाईर र भीत्र दूइटाई तेई नहीच गड़ा भीत्र गड़ा बाईर सपई तेई चा त्यों ब्रह्माने तेहां भीत्र वयका सपई प्राणी अरू बस्तू अरू को घार हो गंतभ्यपणी हो उदगमपणी हो तेस हिले घार हो घार बनेगो कियो आमी राती सूच सा भाष्च खाणांड काम करने जान्च जान्च ख्यलना जान्च पड़ना जान्च और भीत्र बस्तू तेश हिगäरी आमरे उदगम प्रस्थान बिंदू पानी तेई हो आमेरे घान प्रत आकास वनेर भनें तो आकास सर्व व्यापी छा तेसे भीत्र हामी छाओं तेसे लिए हामी बने का छाओं तेसे लिए यो हामरो घर हो प्रस्थान पनी तेही बड़ा चा उदगम और ग्रंतव्य पनी तेही हो यू सारा चीज हामरो घर यही घर भीत्र हामी चाँ तरतियो यो घर भीत्र चाँ वनेर न बुझेर हामी एकले एकले हामी नहीं हाँ वनेर हामी एती जुन योडा कोठा यो मेरो कोठा अज शान सान मात यो यो साइड मान आओ यो मेरो बेडो केटा केटिया लिए यो टेबल छुना पाए देनी इसे ही गरी हामी बयस्क मांचे पनी तेसे ही गरी ब्यवार गरी रहे काच मनी वसांसार में किसे लिए दुख निमतिया रहे काच तो जब हामी आध्यात्मिक द्रिष्टी जब आउधा चा तब हामी किये बुझ न सकता चा मने हामी आत्र सानो प्राणी, पिर्तिवी, सुरिय, सोरिय मंडल आने गैलेक्सी, गैलेक्सी वन्दा ठूलो तेत्रो ठूलो विद्र हामी आत्र सानो यही न告诉aría हामी घरो यो टासा कुना में आमी बसीराहाय पाचा शाम्त hamी त्यही हामी हो रा योग हामरो सबयको सामुईक साजा घरों सबयको तो योग बीच मा यो चीज कीना स्वाम जीले यहां भीत्र छिरावनुब यहां हामी कही चीज जोड़नु परने होंचा जोड़नु परने क्ये होंचा वने फेरी सुरुवात वड़ाजी अईले सम्मा भनिय मत्य सलाई थोर है रीकैप जस्तोगाच हामे यो जुन चार अड़ा सब्द प्रयोग गरे हों स्वामी जीले वन्वा चार अड़ा उपलब्धी तो चार अड़ा उपलब्धी को नाम के दियों हामले भर्चिव, सदाचा, प्रोस्पेरिटी, सम्रिद्धी ते सुरु वने को सुखबोग वनेर वने प्लेजर रचवुथ वनेव स्पिरिच्वल अवेरनेस आध्यात्मिक जागरूपता यही साब्दा हामरोड ट्रेडिशनल आम्यले सुनी रहे को सब्दा हरू जसाद आमरोठाउमा माले ते सुरु मा प्रयोग गरी न है किने वने आमी फेरी बाटो छोड़चम वनेर तरह यहाँ अन्तियमा तेल्लाई फेरी सुन्ने वेला भायगोच आमीले तिने जार उड़ालाई आमेले सुनी राहे को सब्द हो, आमेरो चेत्रमा चार पुरुशार्था वननते धर्मा अर्था काम मोक्ष यहां स्वामिया धर्मा वने को कसरी व्याख्या गरिंच dud नहीं तिकता नहीं तिकता पूर्ण व्यभहार नहीं ध्यार्मा हो तियो धर्म को लागी केही नियम पालना गरिनुद आचरन हरको रूपमा नियम पालना गरनु परदचा तेसे लाई धर्म आचरन वनिए तियो जानी सके पची तेही ने प्रमुखो तेही जाने पची तेही आचरनले बाधेरा हामिले अर्थ अर्थो पाद दन गरनु परे, वनेको प्रोस्पेरिटी सम्रिद्धी को बाटमा लागनु परे काम, काम वनेको जेनरल सबै डिजायर को लागी प्रयोग होंच रख, हामिले आश्रम, चारवडा आश्रम मा कुरा करें वने ग्रियास्ता आश्रम मा पूगता हेरी काम को योड़ा सुखबोग, सारीरिक सुखबोग को पनी कुराओँ दाचा तेसलाई पनी धर्म को आचरणले, नहीं तीका आचरणले बादन पालचा सारा डिजायर को कुराओ, तरह पहले का इंग्रियास्ता आश्रम मा पूगता हेरी जीवन यापन गारने कुराँ मत्यों पनी अचरणले मौक्षे बने को यहां सुखवामी जी ले स्पीरिच्वाल अवेरनेस बनना गाएक सा, यो ज्ञान योग हां इंग्षे बनने सब्दको ज्ञान योग मा भक्ति योग मा र खर्म योग मा फरक फरक की सीमले ब्याख्या होँगाँ अनलाई ते परम को प्राप्ती हों, कसरी तो स्वामी जी ले आध्यात्मिक जागरुकता बने रहा है ज्ञान योग को परिवासा मोख्षय को यहां रहनुदए को हमी ज्ञान योग अथो राज योग में जो लायका चाह उन्हार को लाई के ओ हरेक समय तयो बोध मा रहनूरा, तयी बोध, जुन परमात्मा को बोधच, तयसे लेगार, तयसे को प्राप्ति पचि सबय चीज लई जागरुकता कासाथ हरनसकनी हमरो सामर थेलाई यो मोख्चको हमरो ज्ञानियो को सब्द त्याँ परयोगन, धर्म अर्थ काम मोग्ष यू क्यो आमिले सब्द प्रयोगर्च पुरुषार्थ हो वनरवन चार पुरुषार्थ पुरुष वनेगो क्यो सांख्ययो ज्यानयो जती पनी योगमा पुरुष वनेगो तो विराठ ब्रह्मा ब्रह्मलाईने पुरुश्वनिये कोचे, अब हामी व्यक्तिलाई पनी आत्मा को सरीरी करण मने को जसते हरेक सरीर भीत्र तेही पुरुश्विद्यमा आँछा जसलाई जाने पची हामरो आत्म बोद पूरा होंचा वनेर वन्दजा, तेही पुरुश्, हामी सान, आत्मा आफु भीत्र पुरुश मांचा मांचा अनि तेहो ब्रह्मा आए आमी ते सलाई शाम्जी दाख्यरी पुरुश्वत्तम मनेर हाँचा, स्वा योगी सत्यम ते सरी डेस्क्राइब गर्देमाचा, तो तेव पुरुश्वत्तम हामी पुरुश्वत्तम पुरुश्ले किये गरे वने तेव पुरुषवत्तम संगा ये कुन साथ जिए तो हमी बाटो तो ते लागी राश्च में वितरा आत्मा हूं तो उसलाई कसरी प्राप्त गरन साथ जाए जवसम्मा आध्यात्मिक अनुभूति हो दैना मोक्षे वने जशलाई तो आवसम्मा तियो प्राप्त हो दैना तियो प्राप्त गरन लाए पुरुषवत्तम बनाओ नको लागी जुन हामी लाए अर्था चाहिए अर्था बनेको जुन चीज हामी ले प्राप्त गरनु परदा चा पुरुवस अर्था को रूपमा उनु परदा चा जे अर्था हामी ले बुझनु परदा चा तियो के हो च स्वत्तम लाई प्राप्त गर्णको लागी जी बुजनु पर्दचा आपुले आपनो जीवन मा संगालनु पर्दच आंगालनु पर्दच तेसलाई पूरु सार्थ बनियेको तेओ चार वड़ा इनाई स्वामी जी ले आएले भर्खर जी बन्नवायों हामी ले हामरो छेत्र तेसलाई चार पूरु सार्थ बने रद सुनी राहे को सब्द तेसले स्वामी जी ले आगी लो उसमा बन्नवाय कि हामी क्ये हां सप्पई तीर तेही ब्राब्याप्त चा तेही पूरु स्वत्तम हामी क्ये हां अंग्स हां तेही पूरु स्वत्तम आता तेही प्रम्मा बने क्यों कि आमको तहीं गणतब्य आमी प्रस्थान वही का थि हूं तो आमी क्यों यो अंग्स आउं आउले भड़की राखे आढ़े । यो संसारवरी यहता उन्या भ्रमित भाष, दोडि राहे प्रेटा सदा आचार हामिले बुझेनों, बने हामिले गरने अरु सवय चीजले हामिलाई ब्रमीत गरताच। त्यों नैतिक आचरण भायने अने हामिले गरने आर्थिक उपार्जन का क्रिय कल आपले हामिलेग गलते बाटमा लए जानच। आमले जुन सुख शुविधा भोग नलाय अथपा कामना जुन मन लायचें अतिरंजीत बनाय योचाय योचाय गरेर देरेः सुविधा भोगी बनायोने त्याशले पनी गलते बाट मलने जाँच। यो नहीतिक मुल्यमानेता नव जानी कना मा योग गरी राहे कोचु वनेर प्रणायाम गरी राहे कोचु वनेर बशिय वने पन त्यो कैले पार नलायने खालको हामरो निष्फल हामरो प्रयासम चुँँँच ते वर पहीलो ते आचराण वड़ा सदाचार वड़ा शुरुग अध्यों डिविनीटी जो भित्र यो बाईर यो सरीर चो ज चलाए आमीले मुँमा वनेर आज संब्भ मानिराहे का चुँआ तेही भुजनी तेही भुजनू लाए आमी के बंदता हमा चुँआ सेल्फ रियालाइसेश्टुआ है आत्म बोध वनेर प्नेको मह त्यही वनेर जाननु आत्म भूद। रब मोक्षय वन्नी जुन सब्द छा तियो भनेको तीनोडा चरण पार गरे र अंत्यमा मोक्षय को ठाउमा आई पूद छा मानु भनेको शुरु को स्वामी जी ले बड़ा रामर्शीत वन्जा आमी शुरु आती उमेर मा आमी जे गर्द छो भक्ती की शीकआउनु परद छा वन्नें वक्ती वाक्तीमा की शीकाईँचि- तेल्माने शीकाईचि ले। तेस पचि कर्मगर आवानेर अरको फिजाओन शुच्त आओना भप्राह्मा चर्या आलमा complement चर्वट अध्ड आह मी जोद होस्ति कर्म कर्मगरन और क्रें से लेहां शु आपनो रापनो परिवार को लागे, उतर त्यो सपरी चीज गर्न को लागे, उसले ते नहीं तिक मुल्य मान्य ताले सगाउदाचा, अनि उसले तेरे लागदाचा तेश में, त्यो गरी सके पची त्यो व्यक्ति, त्यो बानप्रस्ता आश्न, योड़ा अर कोई स्टेज अन्तीम चरण, तेती वेला हामितियो मोख्ष को बाताबाला आज़ाचा, यो आत्म बोध मनेगो या तत्यो आश्रम मा ग्रियस्ति अरको लागी तेसरी बाताचा, कोसे कोसे ले, पूरे इस सुरुवड़े लागदाचा, सुरुवड़े लागदाचा, सन्यासी ने भःर तरह जशरी हिड़े पनी, यो बातो बड़ा हिड़े खेरी अन्तीम बनेगो मोख्ष हो, अन्तीम बनेगो, यो बान चेले नैतिकता पूर्ण बाच्यो, सामाजिक प्राणी, एक नम राम्र सामाजिक प्राणी को रूप मा, सुखद रूप मा बाच्यो बने पनी, अन्तीम तियो भने को आत्म बोद्र, परमात्म बोद्र, तियो भने कई केगो, तेई मा जेरे कार्य गरी राहेगोचु, जुन चेतना छा, तियो ही नही परम चेतना भने को, तियो दिभ्यावस्था हो, दिभ्यावस्था हो, दिभ्यावस्था को, गुण हरुमा क्ये पदसु, तेई तियो जुन बौध को रूपपमा जाननु, तियो के हो? तियो वनेगो चेतन. चित हो. आनन्दा वनेख के हो? ओहु तियो था पार, तियो आत्म भाव विवोर हुनु. अनु तिय सले कुन 밝혔 का रूपमा या अरु का रूपमा अथो आरु प्राणिलाए अ देखेर पने मनले. तेसलाई ओहो यस्तो ब्रह्म यस्तो भगवान मनेर आपई बित गद गद अनुभव माउनुँआ अनुभव माउनुआ अनुभूति करनुआ त्योव अनन्द, परमात्म, परम ले परमान, परम ले ने तेसलाई आनन्द भोगी राहे गज़ा माध्यम आमिबन, जागरू मैंसे तेही आत्म बोद, पुरुषली पुरुषत्तम ले बुजनू अत्रवा आत्मा ले परमात्मा ले बुजनू म भित्रै तेही चर म सतेको अंग्सव मनेर जनुआ त्योव आत्म बोद रव त्यों पूरा ब्रह्म्म तत्वनेई सपपई मौ मात्रहे होय न ज शरी मौ मूं तेशाई करिता सपः त्यों सपः भेत्र तेही नही जा रव मठेपवो लो सपः को आधार तेही हो वनेर थापावनो र मा जुन यो शरीर भेत्र छू त्यू पनी त्यही हो वनेर थाप आउनू लाई ओम कमिंग मन वाईग। अगी आयमिले त्यो घर वनेर आयमिले बुझे वने घर मा आउनू अरायक होंचा बल्ला यो कती बर्स पची घर फर्गे हो व्याना अरायक मानची ब्यलकाः अधर बर्समा अरायक मानची घर फर्गे होती हो घर फर्की नू वनें गो आत्म बॉध गर्ण हो पर जबाआत्म बॉध होंचा यहां मत्तव पूर्ण कडी without आयमिले शिक छामु मुझें त्योत्य चन्य हो ये सरी मात्रा आरा बीदी प्रयोक गरन पर छा, जुन बेला पनी सजक भायरा आमी, जागरूक भायरा आमी लेचे हर एक चीज ला हरन पर छा, मेर बिचार कस्तो छान, मैं ले कार्य गरन लाएको योजना कस्तो छा, ये ले अवर ले गरवड गर चागी गर देना, परा, जब आरी सवहादरता राखने वनेर, उस लाए अरू कसे ले शिखाऊनु पर देना, घोक नु पर देना, रट नु पर देना, जुन बेला पनी, ते वो सदा परमात्मा, बोद मा ले माँ चा, ते शपशी, उस अधाई सदा चा, उले जिय गर्धा चा, ते वो सही नही गर्धा बाटो, इस्थाई सम्रिद्धी, इस्थाई सुविधार सपई चीज माँ चले संसार्मा जोडे को च, ते स्कूपनी इस्थाई आनंद लीन सकने, ते वो बोगाई बाचन सकने अवस्ता वने को, आमी ते वो पूर्ण ब्रह्म संग, ले माँ भयो मने, बल्ल संभव च, ते अरुलाई मदद गरन कोशिच करें, आमीले अथोपा आर्जन करें, एकदम सोची-सोची व्यवार करें, अरुचान करें, खराब नगरनी वनेर करें, ते सपई के तपश्या जस्था कारे हो, तपश्या, तपश्या, तपफ, तेसले जी उपलब्दी दीन च, तेस पची ज अपश्या जस्था कारे हो, तपश्या, अब स्वभाविक हों जाच, श्वता स्फूर्त हों जाच, किनवानि तियो ब्रह्मले मलाय माध्यम बनार अगाडी प्रश्पुटीत करायी रहें, विचार हरू, कर्मा हरू, यो बाडी बड़ जी निश्कीन च, तियो सबय ची ले त्युआ संग शंग संग हिडे को जशत्तो लागता च्छा रच शंग संग हिडे को चाईने वनने तियो अत्म बूध भईध भईवनने प्रकत्रणी ब्रह्मात्र प्राओ나 धर्प मोसे याले मात प्राप्त मुझक्त प्रम्लाigon कोसं डुदेगोरी कार्यpty software गडें て पर игр गोक्त प्रांबूयाव। मने तियो गुण, गुण मात आये न, ये इसको मतलब जुन ज्ञान, तियो प्राप्त बहय बनियेको ज्ञान, तियो साथ से हुई न रहाएचा, तेवरत हामिले कसरी था पाउँचा, येवड़ा ब्यक्ती ज्ञानी होकी, ज्ञानी पुरुष होकी होई न, अत्वा आत्मा बोद भायको होकी होई न, उसको ब्यवहार, उसको ब्यवहार उसबड़ जे प्रस्पुटी तमधाचा, और उसलिए जे भनी राहेगोचा, तियो परम को गुण हरू, उसलिए बताउँदाचा, तियसमा केई न केई भिन्नता भाय राहेगोचा, आचरन मा भिन्नताचा, तेवर यो स्वामजीले आंत्यमा यो भन्नकोजन भायकोचा केई बने, तियो जुन गुण, शुरुवात जुन थियो धार, नाइतिक ताको आचरन, तियो कईले पनी हराउन दैने, तपस्चर्या गरदा पनी हराउन दैने, बाटमा लागदा पनी, रा जबत तियो आत्मा बोध वाईशक्चा, तेश पसी तहरावनी कुरेई भायना, तियो आखुले आख बीरशिये पनी, नीद्रामा पनी, तियो तेशेगरी प्रसपुटीत होदाचा, तियो कहीं बेमेल चा बने, आखुले फेरी आखुले आत्मने रिच्छन गरने बेला बह, कि मैं ले यो कही चूप गरी रहेगो चूँ, मेरो तप पुगे को चाईना, मत्यो आवस्तामा पुगे को चाईना, मा ब्रहमीत चूप, यो था आपाय बची, हामी यो घर मा, घर मा सही माने मा परके रह, घर मा, घर लाए आत्म साथ, पूरा घर लाए आत्म साथ करे रह, तिसका सारा वाश इंदार संग मा योटे हूँ वन्यार था, मा हमी बाचन सब्सक्राइब तैसे लिए स्वामी जी वन्नाँचा, आमी सप्पई उद्देश्य क्यों, क्ये गरवा आमी? आमी सप्पई बाचन सब्सक्राइब तैसे लिए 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 सब्सक्राइब तैसे लि पर देना तरह सुख भोग त्याग परदेना ओहो म्यन्टो यता खाना उद्याईना बननों परे नुए खाउंँ अहा जीवन मा धालियों मने, इसको अंतीम जुन गंतव्य हो, त्यू हो मोक्षिया। Ultimate liberation of our soul. हामरो मुक्ति, आत्मा को मुक्ति, आत्मा को मुक्ति वने को क्यों? तेई परम्मा जबयो लय होंच, अपर बिलय होंच, त्यसमा मिलदचा, एकाकार होंदचा। तो त्यू एकाकार वयको अन भूति मा, हामी बाचन सग्द सम्झा। जसला हामी जीवन मुक्त वनेर बन्चा। जीवन मुक्त वनेर, त्यू रूप मा हामी बाचन सग्द सम्झा। अवश्य दे अत्याग पचिया, आमी एक तो पहले भाई सेगे काशा, सजीले एक भाई आले। येसको लागी हामरो तप हो आत्म निरिच्छन गरों कहां चूक भाई राहेगोच। आइक समय जाग रुक उने कोशीश करें। उ획किया गरी राहेगोच Southуска, पाउनों परने होचू, कीए को मिड़ी राहेगोच। निर्दिष्टा रहेगोच। आमी साधक हों हामरो एक तम निर्दिश्ट बाट चूक। निशिचित आम्रोब लक्ष्य चा त्यों निश्चित लक्ष्य और सबाय हमिले तेस на कोश साधना हमिले सखी शक्यागेhando चहाँ . जोने मैं थार हमिले सकी। शेखे शक्यागे चाही हमाने त्यों तो सही तरीकाल हमे जीवन लाई अगाड़ी लई जानू पर्दचा तेसे वाटने हमरो मुक्ती संभवच वह यही आज़र को बिसे लाई मुले बिरामधी नचाहे इश्वरिय सक्ति लाई नमन व्यदादरी महर्शिलाई नमन इश्वरिय सक्ति को हामी सवयमा सदैव कृपः रहिरावश बिज़्यभाई बिज़्यभाई धन्यवाद धन्यवाद छेड़ाज आज़ को योँ परस्तती धर नहीं अम्रोथियो अम्रोप प्रमपरागत हिसाबले चलिया को जून जन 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 팅 न जन धर्म, कर्म अर्था मोक्षा तो जम्माई लाई जहां नाया ड्हांग ले अईले को हिसाब में फीठ हुने गरी स्वामी जी ले तो चारे वड़ा लाई सिंपुल हिसाब ले ले लावनु भय को रहा छे कि हम यह सरी बांचें भने हमरो जीवन अर्था पूंग हुन चा मिनिंग फूल हु आ पुड़ decreases नाय नंतद स्वाल जीवन फिन सेख को सोबिडम आज तो gotta plan को पीपढ़ की बेगते मैं बी मैं अचुन को पूरी पूरी पर इवार भी बिंग मैं बी मैं वी ब्लेश़्चि ön अ साथियरू आप आमेरू अंतिम चरण माँ छाम अन्भाव को शेरिंग गरने पर्ष्णारू को पालो छा पुरी साथियले कही शेर गरने हुँँचे बने राखंग फुलोर ओपेंच्छा चाहिने भने साथियरू समय पनी हुणना लागयों यहारू को अनुमति छा बने आजा को यो सापता एक साथ शांग यही समाप्त गरने अरको हापता हमी अरको उदेशेले रावसे ने अपस्ते थुने छां तबसंगो लागे बिदा पाऊं आजा को यहां को दिन सुगोस यो गुरुमाडरी मांसले नमान वे बिलस्पेड पाइवे बिलस्पेड पाइवे बैसे बीड़ी बीड़ी रिष्वेड अ कुछुणू